बर्थडे पापा कहते हैं बड़ा नाम करेगा। गाना लोगों को इतना पसंद आया कि इस गाने ने उदित नारायण को बना दिया सिंगिंग वर्ल्ड का बेताज बादशाह। अब महीने में होती है करोड़ों की कमाई। नई दिल्ली, तारांकन हिंदी फ़िल्म सिनेमा के दिग्गज गायक उदित नारायण आज अपना अड़सठवां जन्मदिन मना रहे हैं। उनका जन्म 1 दिसंबर 1955 को बिहार के सुपौल ज़िले में हुआ था। नब्बे के दशक के सबसे मशहूर गायकों में से एक उदित नारायण ने सैकड़ों बॉलीवुड गानों को अपनी आवाज़ दी है। उन्होंने हिंदी के साथ साथ तमिल, मलयालम, कन्नड़, बंगाली और भोजपुरी भाषाओं में भी कई गाने गाए हैं। उदित को उनकी सुरीली आवाज़ के लिए चार बार राष्ट्रीय पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है। तो आइए इस खास मौके पर जानते हैं सिंगर से जुड़ी कुछ खास बातें। बॉलीवुड में उदित की किस्मत फ़िल्म कयामत से कयामत तक के गाने पापा कहते हैं से बदल गई। ये गाना लोगों को इतना पसंद आया कि उदित नारायण रातों रात स्टार बन गए। गायक की नेटवर्थ। नारायण ने काठमांडू के एक रेडियो स्टेशन में सौ रुपये की नौकरी की थी। उदित का गुजारा सौ रुपये में नहीं होता था, जिसके चलते वह होटल में गाने गाते थे और रात में पढ़ाई करते थे। संगीत की छात्रवृत्ति प्राप्त करने के बाद वह मुंबई आ गए। लेकिन रिपोर्ट्स की माने तो आज उदित नारायण की कुल संपत्ति 20 मिलियन डॉलर यानी 150 करोड़ रुपये है। उन्होंने अपनी ज़्यादातर संपत्ति अनगिनत फ़िल्मों और एल्बमों में गाना गाकर कमाई।
और भी ऐसी तरह तरह की न्यूज़ को देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर क्लिक करें। इससे हमारे आने वाली न्यूज़ की नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिले।